दोस्तों, आपने दुनिया के बहुत सारे खतरनाक military के हथियार देखे होंगे, लेकिन आज मैं आपको दिखाने वाला हूं दुनिया के 12 सबसे खतरनाक military के ऐसे हथियार, और इनमें से कुछ हथियार तो इतने खतरनाक है कि इनके इस्तेमाल करने पर दुनिया के कई सारे देशों पर बैन लगा दिया है। नंबर 12, यूरेन 9 UPD। दोस्तों, आपको टर्मिनेटर मूवी में ये ऑटोमेटिक रोबोट तो याद होगा, लेकिन अब देखिए उसी तरह का एक ऐसा रिमोट कंट्रोल वाला टैंक जिसे कि कहीं से भी ऑपरेट किया जा सकता है। यह है Russia का बनाया हुआ यूरेन 9 रिमोट कंट्रोल टैंक। 10 टन वजनी इस टैंक के अंदर 4 मिसाइल, एक 30 मिलीमीटर की गन, 12 रॉकेट लॉन्चर और एक मशीन गन लगी होती है। इस रिमोट कंट्रोल टैंक के आगे छोटे मोटे हर बंदूकें फेल हो जाती है, क्योंकि इसका ढांचा मजबूत स्टील प्लेटिंग से बनाया जाता है जो कि हर वार को सहन कर सकता है। इसी ऑटोमेटिक रोबोट की नकल बनाते हुए जर्मनी ने वेपन और military के सामानों को ले जाने के लिए इस 600 किलो के ऑटोमेटिक रिमोट कंट्रोल कैरियर को बनाया है। इसे सिर्फ हथियार उठाने वाला रोबोट मत समझना, क्योंकि इसमें जरूरत पड़ने पर मशीन गन और 14 रॉकेट लॉन्चर भी लगा सकते हैं। Number 11, cluster bombs. अगर इतिहास में किसी बॉम्ब ने सबसे ज्यादा तबाही मचाई है तो उसका नाम है क्लस्टर बम, क्योंकि इस एक बम के अंदर कई सारे छोटे छोटे बम शामिल होते हैं। इसी तरह के एक क्लस्टर बम का नाम है CBU-58 और इस क्लस्टर बम के अंदर करीब 650 ऐसे छोटे छोटे बम छुपे होते हैं जो कि एक बेसबॉल साइज के बराबर होता है। जब एक CBU-58 cluster bomb आसमान से गिरता है तब वह जमीन के पास आते ही खुल जाता है और उसके अंदर से 650 छोटे छोटे बम निशाने पर तबाही मचा देते हैं। और आपको बता दूं, इस हर एक छोटे बम के अंदर करीब 270 छर्रे भरे होते हैं और इनसे करीब 300 मीटर तक का इलाका धुआं धुआं हो जाता है। और इसी तरह से एक 450 किलो वजनी क्लस्टर बम के अंदर करीब 432 एंटी टैंक माइन और 132 पर्सनल माइंस लगी होती है। यह बम गिरने के बाद भी करीब 40 दिन तक धीरे धीरे फटते रहते हैं। क्लस्टर बम इतना खतरनाक है कि दुनिया के 108 देशों ने इसे बैन कर रखा है, क्योंकि क्लस्टर बम जहां पर भी गिरता है वहां पर सिर्फ तबाही होती है। Number 10, AK-630 M2 duet gun. यह एक रशियन ऑटोमेटिक मशीन गन है जो कि किसी भी टारगेट को ढूंढकर 5 किलोमीटर तक के अंदर अंदर उसे खत्म कर सकती है। आपको बता दें, ये मशीन गन दुनिया की अब तक की सबसे तेज फायर करने वाली मशीन गन है। ये एक सेकंड में करीब 167 गोलियां चला सकती है और इसकी एक एक बुलेट का साइज कुछ इतना होता है। अब इस डबल बैरल वाली मशीन गन को देखिए, ये कितनी तेजी के साथ में फायर कर रही है। Number 9, Profense M134 machine gun. दोस्तों, ये दुनिया की एकमात्र ऐसी मशीन गन है जो कि रिमोट से कंट्रोल हो सकती है। यह मशीन गन हर मिनट करीब 6000 बुलेट के राउंड को फायर कर सकती है और ये मशीन गन इतनी खतरनाक होती है कि इसके 1 किलोमीटर तक के एरिया में अगर कोई आ जाए तो उसके बाद वो नहीं बच सकता।
Number 8, Bastion P। दोस्तों, बेस्टन पी मिसाइल Russia का बनाया हुआ सबसे तेज डिफेंस मिसाइल सिस्टम है। इस मिसाइल की खासियत ये है कि एक बार फायर होने के बाद में ये अपने टारगेट को खुद ढूंढती है और उसका पीछा करके उसे मार गिराती है। बेस्टन पी मिसाइल की रेंज करीब 600 किलोमीटर तक की होती है और यह मिसाइल 2 से 3 बार में लॉन्च होती है। एक 300 किलो वजनी मिसाइल करीब 350 किलोमीटर दूर किसी भी टारगेट को बिना चूके तबाह कर सकती है। एक बार यह मिसाइल लॉन्च हो जाए फिर दुश्मन का बचना नामुमकिन होता है। आपको बता दें, यह मिसाइल सुपरसोनिक स्पीड से चलती है, इसीलिए दुश्मनों को मिसाइल के बारे में पता भी काफी समय बाद चलता है। Number 7, S-400 missile. दोस्तों, S-400 missile दुनिया का सबसे एडवांस एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल है और यह मिसाइल किसी भी फाइटर प्लेन और बैलिस्टिक मिसाइल का पीछा करके उसे हवा में ही खत्म कर सकता है। एक कंपैरिजन के लिए मैं आपको बता दूं कि किसी भी वॉरशिप पर लगी एक मिसाइल एक सेकंड में 3 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकती है, लेकिन S-400 missile उससे भी काफ़ी तेज है। ये एक सेकंड में 5 किलोमीटर तक जा सकती है। S-400 missile सिर्फ 5 सेकंड के अंदर किसी भी टारगेट को लॉक कर देती है और 600 किलोमीटर दूर छुपे टारगेट पर भी हमला कर सकती है। इसी ताकतवर मिसाइल को कुछ ही समय में इंडियन army में भी इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि भारत सरकार ने Russia के साथ में S-400 missile के कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर लिया है। Number 6, MLRS missiles. दोस्तों, ये दुनिया के सबसे खतरनाक मिसाइल है और इन मिसाइल्स को TOS-1A tank पर लगाकर चलाया जाता है, जिसमें एक बार में करीब 24 मिसाइल एक साथ में फायर कर सकते हैं। ये टैंक एक बार शुरू होते ही सिर्फ 6 सेकंड के अंदर सभी मिसाइलों को फायर कर देता है। ये मिसाइल्स जब हमला करती है तो 40,000 स्क्वायर मीटर के इलाके को धुआं धुआं कर देती है, जो कि करीब 4 क्रिकेट के बड़े मैदानों जितना एरिया होता है। इन मिसाइलों के धमाके से करीब 1000 डिग्री सेल्सियस का तापमान पैदा होता है और इतनी गर्मी से दुश्मन पानी की तरफ पिघल जाता है। बता दें कि MLRS missile की रेंज करीब 6 किलोमीटर की होती है, लेकिन अगर दुश्मन उससे भी ज़्यादा दूर बैठा है तब उसके लिए MLRS का 9K5 missile इस्तेमाल में लिया जाता है, जो कि हमारे लिस्ट में 5वें नंबर पर आती है। इस 9K5 missile में स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और इसका इस्तेमाल करके 120 किलोमीटर दूर किसी भी टारगेट को आसानी से निशाना बना सकते हैं। अगर इस मशीन पर लगी सभी मिसाइल को एक बार में छोड़ दिया जाए तो यह करीब 54 किलोमीटर तक के एरिया को एक बार में साफ कर सकती है। Number 4, Archer artillery system. दोस्तों, हमारा ये जो अगला Powerful military weapon है यह असल में एक छोटा सा टैंक है, लेकिन ये दुनिया का सबसे तेजी के साथ में फायर करने वाला आर्टिलरी सिस्टम है। ये सिस्टम किसी भी जगह पर रुककर सिर्फ 23 सेकंड के अंदर अपना पहला फायर कर सकता है। और दोस्तों, सिर्फ 1 मिनट 14 सेकंड के अंदर इस टैंक को लाकर कहीं पर भी रख सकते हैं और एक के बाद एक 3 फायर करने के बाद इसे उठाकर दूसरी जगह पर लाया जा सकता है। आपको बता दें कि ये आर्चर आर्टिलरी सिस्टम हर मिनट करीब 8 गोले फायर कर सकता है। ये आर्टिलरी सिस्टम इतना जल्दी सेटअप हो जाता है, इसी वजह से ये सबसे ज़्यादा खतरनाक भी बन जाता है, क्योंकि दुश्मन को पता ही नहीं चलता कि आखिर हमला कौन सी जगह से हो रहा है।
Number 3, submarine Ohio. दोस्तों, हमारे ये जो अगला खतरनाक हथियार है ये इस तरीके से छुपकर रहता है कि किसी को भी पता नहीं चलता। आपको बता दें कि इस पनडुब्बी में करीब 24 13 मीटर के लंबे न्यूक्लियर मिसाइल्स रखे जाते हैं और फिर अचानक से आपको समुद्र के अंदर से एक मिसाइल बाहर आती हुई दिखाई देगी, जो कि इसी सबमरीन से फायर की जाती है। बता दें कि ये सबमरीन में सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर मिसाइल्स को रखा जा सकता है। इन मिसाइल की रेंज करीब 11,300 किलोमीटर तक की होती है, यानी कि ये एक देश से दूसरे देश पर काफ़ी आसानी से हमला कर सकता है। और अमेरिका के पास में ऐसे करीब 14 पनडुब्बियां हैं और इन सभी को मिलाकर उसमें 336 मिसाइल और करीब 432 न्यूक्लियर मिसाइल मौजूद है। Number 2, MIRV missile. दोस्तों, ये जो अगली खतरनाक मशीन है ये 14 बार का काम सिर्फ एक बार में कर सकती है। आपको बता दें कि एक रॉकेट के अंदर इस तरह के करीब 14 MIRV missile रखे जा सकते हैं और जब ये रॉकेट अपने टारगेट पर जाकर खुलता है तो इनमें से कुछ ऐसे 14 मिसाइल्स बाहर निकलती है और ये सभी के सभी न्यूक्लियर बम होते हैं। किसी भी M30 rocket के अंदर करीब 10 परमाणु बम होते हैं और वो इतना ज़्यादा बड़ा धमाका कर सकते हैं जितना तो हिरोशिमा और नागासाकी में मिलाकर भी नहीं हुआ था। दोस्तों, इसी मिसाइल का एक बड़ा रूप है जो कि करीब 170 फीट लंबा बैलिस्टिक मिसाइल है और इस मिसाइल की रेंज करीब 12,000 किलोमीटर की है। तब आप सोच सकते होंगे कि इसकी ताकत कितनी ज़्यादा होगी। दोस्तों, अब हम आ चुके हैं अपने नंबर 1 सबसे deadliest वेपन की ओर। ये है RS-28 Sarmat ballistic missile. आपको बता दें कि ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे लंबा मिसाइल है। इस मिसाइल को सिर्फ Russia में बनाया जाता है और ये Russia का भी अब तक का सबसे खतरनाक मिसाइल है। इस एक मिसाइल की ऊंचाई करीब 10 मंजिला इमारत जितनी होती है और इसके एक रॉकेट का वजन करीब 200 टन के बराबर होता है, जो कि शायद पूरी दुनिया को ही खत्म कर देगा। आपको बता दें कि इस मिसाइल की रेंज करीब 18,000 किलोमीटर की होती है और इतनी दूरी हमारे पूरे एशिया द्वीप को एक बार में पार कर सकती है। इतना ही नहीं, इस रॉकेट के अंदर 10-10 हजार किलो के कई सारे छोटे छोटे और मिसाइल भी होते हैं और इनका धमाका करीब 10 परमाणु बम जितने धमाकों से भी बड़ा होता है। RS-28 missile को किसी भी सैटेलाइट से ढूंढना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि इस मिसाइल का खुद का अपना एक डिफेंस सिस्टम होता है और ये दुनिया का एकमात्र ऐसा मिसाइल है जो कि नॉर्थ पोल से चलकर साउथ पोल पर भी हमला कर सकता है। अपने खास डिफेंस सिस्टम की मदद से ये बाकी रेडार की नज़र में नहीं आता है। तब आप समझ सकते होंगे कि अगर ऐसे 10 मिसाइल या फिर 100 मिसाइल होंगे तब दुनिया का क्या होगा। तो दोस्तों, बस आज की वीडियो में इतना ही। ये थे top 12 most powerful military weapons in the world. ऐसे ही और गजब के वीडियोस को देखने के लिए हमारे rapid info चैनल को सब्सक्राइब।